Hello students, welcome back to my channel. आज की video में हम Henry David Thoreau के एक ऐसे को पढ़ेंगे जिसका नाम है Civil Disobedience. अगर हम बात करें Henry David Thoreau की तो वो अमेरिका के एक well known poet, essayist and philosopher रहे हैं। उनका एक वर्क वॉल्डन एंड उनका ये एसे Civil Disobedience उनका मास्टरपीस माना जाता है। वो सिविल लिबर्टीज़ पर लिखते आए हैं एंड वो अपनी थ्री वैल्यूज़ के लिए जाने जाते हैं, individualism, idealism and divinity of nature. उनके आइडियाज़ ने Walt Whitman, W B Yeats, Mahatma Gandhi, Leo Tolstoy, John F Kennedy, Martin Luther King Junior और इन जैसे कई और ग्रेट लोगों को इन्फ्लुएंस किया। एंड थोरो खुद Aristotle, Homer, Pindar, Emerson, Aeschylus, Charles Darwin जैसे थिंकर्स से इन्फ्लुएंस थे। तो अब हम बात करते हैं हमारे इस एसे की। तो ईयर 1846 से ईयर 1848 तक मैक्सिकन अमेरिकन वॉर चली थी। तो थोरो ने इस इवेंट से रिलेटेड एक स्पीच दी थी 1848 में, उसका नाम था the rights and duties of individual in relation to government. तो थोरो ने अपनी स्पीच में मेनली ये बात कही थी कि इस वॉर से अब स्लेवरी बढ़ेगी, क्योंकि मैक्सिको की जो टेरिटरीज अमेरिका सीज या कैप्चर कर लेगा तो ऑब्वियसली वहाँ के लोग तो गुलाम हो जाएंगे एंड थोरो इस चीज़ के सख्त खिलाफ थे। फिर इस स्पीच से ही उनका ये ऐसे बना जिसको कि 1849 में रेसिस्टेंस टू सिविल गवर्नमेंट के नाम से पब्लिश किया गया। इसे एलिजाबेथ पीबॉडी ने एक कलेक्शन ऑफ एसेज में पब्लिश किया था जिसका नाम था aesthetic papers. And then finally 1866 में इसे Civil Disobedience नाम से पब्लिश किया गया। थोरो की डेथ के फोर इयर्स बाद उनका एक कलेक्शन ऑफ वर्क पब्लिश किया गया जिसका नाम था a Yankee in Canada with anti slavery and reform papers, और उनकी इसी कलेक्शन में इस ऐसे को पब्लिश किया गया। मैं ये सब बातें इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि एग्ज़ाम में हमसे कुछ भी पूछा जा सकता है। तो अब हम पढ़ते हैं कि इस ऐसे में थोरो ने मेन बातें क्या बताई हैं। थोरो इस ऐसे की स्टार्टिंग में ही बोलते हैं that government is best which governs the least. It means वो गवर्नमेंट बेस्ट होती है जो अपनी सिटीजन्स की लाइफ में ज़्यादा इंटरफेयर ना करे। गवर्नमेंट क्यों एग्जिस्ट करती है? क्योंकि लोग इसे चुनते हैं ताकि वो अपने कुछ एम्स को इसके थ्रू फुलफ़िल कर सकें। जैसे पुलिस एंड आर्मी हमें प्रोटेक्ट करते हैं, गवर्नमेंट को भी हम लोग इसीलिए चुनते हैं ताकि वो हमारे काम आए, हमें प्रोटेक्ट करे। लेकिन बहुत बार गवर्नमेंट करप्ट हो जाती है एंड वो सभी लोगों की वेलफेयर के बारे में सोचने की बजाय कुछ लोगों के बारे में ही सोचती है।
अब ये कुछ लोग कौन होते हैं ये आपको भी मालूम है। थोरो तब की अमेरिकन गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करते हुए कहते हैं कि अब ये गवर्नमेंट अनजस्ट एंड करप्ट हो गई है क्योंकि ये वॉर को प्रमोट करती है। अब भला वॉर से भी किसी को क्या फ़ायदा होता है? लोगों ने तो अपने वेलफेयर के लिए इसे चुना था, लेकिन ये इस चीज़ को साइडलाइन करके वॉर को प्रमोट कर रही है ताकि एलीट क्लास को फ़ायदा पहुंचाया जा सके। और फिर गवर्नमेंट ऐसे लॉज भी इनेक्ट करती है जिससे कि एलीट क्लास को फेवर मिलता है। एंड थोरो कहते हैं कि अगर सिटीजन्स को लगे कि ये लॉज गलत हैं तो उन्हें इन्हें अपोज करना चाहिए। वो कहते हैं कि हर एक इंसान के पास कॉन्शियस होती है, मतलब सही और गलत को पहचानने की क्षमता होती है। तो लोगों को अपने कॉन्शियस के अकॉर्डिंग कुछ भी डिसाइड करना चाहिए, जो उन्हें सही लगता है वो करना चाहिए, फिर चाहे वो मेजॉरिटी के अगेंस्ट हो। उन्हें हर एक चीज़ गवर्नमेंट पे नहीं छोड़ देनी चाहिए कि चलो जो गवर्नमेंट करेगी वो सही है, उन्हें खुद भी थोड़ा एक्टिव रहने की ज़रूरत है। अगर गवर्नमेंट कुछ अनजस्ट लॉज क्रिएट करती है तो सिटीजन्स को इन्हें रेसिस्ट करना चाहिए, क्योंकि थोरो ने कहा है resistance is the highest form of patriotism. क्योंकि हम जब अनजस्ट लॉज के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करते हैं या इन्हें रेसिस्ट करते हैं तो इसमें कंट्री का ही बेनिफिट होता है, क्योंकि हम अपने देश को गलत हाथों में जाने से बचाते हैं। थोरो यहाँ पे ये भी कहते हैं कि वो सारी गवर्नमेंट को अपोज करने के लिए भी नहीं कह रहे, वो सिर्फ उनके इमोरल डीड्स को अपोज करने के लिए बोल रहे हैं। थोरो ये सब बातें क्यों बोल रहे हैं ये मैंने आपको पहले भी बताया कि ये मैक्सिकन अमेरिकन वॉर का टाइम था और वॉर से हमें मालूम है कि कितना लॉस होता है एंड इसके साथ ही स्लेवरी भी बढ़ती है। तो वो इन सब चीज़ों के अगेंस्ट हैं एंड वो कहते हैं कि लोग भी इनडायरेक्ट वे में गवर्नमेंट का साथ ही दे रहे हैं। वो उन्हें टैक्सेस पे करते हैं जो कि इनडायरेक्टली या डायरेक्टली वॉर पे ही खर्च होते हैं। जब लोगों का पैसा उनके वेलफेयर के लिए लग ही नहीं रहा, ये तो वॉर पे लग रहा है या फिर इससे स्लेवरी इंक्रीज़ हो रही है, तो फिर टैक्स पे करने का क्या फ़ायदा। लोग कॉशियस नहीं है, अवेयर नहीं है, उन्हें ऐसा लगता है कि इन सब चीज़ों से भला हमें क्या लॉस होगा, लेकिन अल्टीमेटली लॉस हमारा ही होता है। तो इसीलिए थोरो लोगों से अपील करते हैं कि वो इन चीज़ों को रेसिस्ट करें एंड इस टिरेनी के अगेंस्ट आवाज़ उठाएं। आगे वो कुछ लोगों की बात बताते हैं जो कि उनके नोन हैं। वो कहते हैं कि ये लोग तो अपने काम में ही बिज़ी हैं, ये वॉर एंड स्लेवरी को ख़त्म करने के लिए कोई एफर्ट्स नहीं कर रहे। एंड जब थोरो इनसे पूछते हैं तो ये कहते हैं कि हम अगली बार उन्हें वोट ही नहीं करेंगे। अब वोटिंग से तो गवर्नमेंट चेंज होगी, वॉर एंड स्लेवरी ख़त्म नहीं होंगे। तो वो सोचते हैं कि ये सिटीजन्स इतने पैसिव कैसे हो गए। पहले तो अमेरिकन्स कितने एक्टिव थे जब उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऑप्रेसिव लॉज को तोड़ा था एंड अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर की थी। फिर थोरो यहाँ पे एक अमेरिकन फिलोसोफर विलियम पैले को मेंशन करते हैं। उन्होंने कहा था कि सिटीजन्स को गवर्नमेंट को रेसिस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे डिसरप्शंस कॉज होती हैं।
एंड लोगों को इनकन्वीनियंस होती है एंड जो स्मूथ वर्किंग सिस्टम होता है वो हॉल्ट हो जाता है। तो उनके अकॉर्डिंग लोगों को अपने रूलर्स को अबे करना चाहिए। इसके रिस्पॉन्स में थोरो कहते हैं कि हमें इनकन्वीनियंस के बारे में नहीं बल्कि इनजस्टिस के बारे में सोचना चाहिए जो कि हम स्लेव पीपल के साथ होने दे रहे हैं। सिटीजन्स चाहते तो हैं कि स्लेवरी ख़त्म हो जाए, लेकिन वो इसे ख़त्म करने के लिए कोई एक्शन नहीं लेते। वो बस सोचते हैं या वेट करते हैं कि कोई और पर्सन एक्शन लेगा, वो खुद इनिशिएट नहीं करते। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में फिर थोरो लिखते हैं that there are 999 patrons of virtue to one virtuous man. आगे थोरो कहते हैं कि किसी अनजस्ट लॉ के चेंज होने का वेट करने की बजाय हमें उस लॉ को ही तोड़ देना चाहिए। It means किसी गलत लॉ को सहना नहीं है बल्कि गवर्नमेंट को डिसओबे करना है, but in a civil manner, in a non violent way and in a bloodless manner. हमें गवर्नमेंट को अपोज करना है, डिसओबे करना है। हम किसी की आज़ादी छीनकर खुद फ्रीडम को एंजॉय नहीं कर सकते, तो हमें इनजस्टिस के एजेंट नहीं बनना है। तो हम गवर्नमेंट को जो सपोर्ट करते हैं हमें वो सपोर्ट विड्रॉ करना है। आगे थोरो बताते हैं कि एक बार उन्होंने पोल टैक्स पे करने से मना कर दिया था, जिसकी वजह से उन्हें जेल जाना पड़ा था। तो इसके बारे में वो कहते हैं कि भले ही जेल अथॉरिटीज़ ने उन्हें लॉक कर दिया था फिज़िकली, बट मेंटली या इंटेलेक्चुअली तो वो अभी भी फ्री ही थे। अगर इमोरल लॉज को तोड़ने के लिए उन्हें जेल में डाला गया तो ये भी सही है, because the true place for a just man is also prison. उन्हें जेल में जाकर कोई रिग्रेट नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने एटलीस्ट उस गवर्नमेंट को अपोज किया जो कि वॉर या स्लेवरी को प्रमोट करती है। अगर लोग गवर्नमेंट को सपोर्ट करना बंद कर दें और टैक्सेस पे करना बंद कर दें तो शायद ये चीज़ें रुक जाएं, पर लोग ऐसा करते ही नहीं हैं। बट थोरो इस बात से खुश हैं कि उन्होंने अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट किया। फिर थोरो के किसी फ्रेंड या नेबर ने उनकी तरफ से टैक्स पे किया, फिर उन्हें जेल से रिलीज़ किया गया। तो इन लोगों के बारे में वो बोलते हैं कि इन्हें भी सही चीज़ की पड़ी नहीं है, उनके बिहाफ पे टैक्स पे करके इन्होंने गलत चीज़ को बढ़ावा दिया। और जब लोगों से इस बारे में पूछा जाता है तो वो कह देते हैं कि हम नेक्स्ट बार इस गवर्नमेंट को चुनेंगे ही नहीं क्योंकि हमारे पास राइट टू वोट है। तो वोटिंग के बारे में थोरो कहते हैं कि जिस पार्टी को मेजॉरिटी ऑफ वोट्स मिलती हैं वो गवर्नमेंट बनाती है। तो ऐसे गवर्नमेंट हर एक इंडिविजुअल को तो रिप्रेजेंट नहीं करती, वो तो उन 51% लोगों को रिप्रेजेंट करती है जिन्होंने उसे वोट किया। इसीलिए उन्होंने वोटिंग को फीबल एक्सप्रेशन ऑफ डिज़ायर बोला है। फीबल मीन्स वीक। और वोटिंग एक गैम्बलिंग जैसे होती है जिसका रिज़ल्ट हमें नहीं मालूम कि क्या निकलेगा, और हमें इस पे डिपेंड नहीं रहना है बल्कि एक्ट करना है। तो लास्ट में थोरो ये कहते हैं कि वो डिसओबीडिएंट बनने के बहाने नहीं ढूंढ रहे, वो इस कंट्री के लॉज को मानेंगे तब तक जब तक ये जस्ट होंगे, सही होंगे, और अगर लॉज गलत होंगे तो उन्हें डिसओबीडिएंट भी बनना पड़ेगा।
डेमोक्रेसी में हर एक इंडिविजुअल की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, उसके ओपिनियन की रिस्पेक्ट होनी चाहिए। और फिर थोरो लास्ट में कहते हैं that there will never be a really free and enlightened state until the state recognises the pre eminence of the individual. तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो थोरो ने इस ऐसे में बताई हैं एंड I hope कि आपको ये समझ में आई होंगी।